एक बाग फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे आज मैं फिर से आप सभी के लिए एक नए पार्ट का वीडियो लेके आया हूँ तो सबसे पहले मैं बता दू कि हमारे चेप्टर का नाम है समकाली दत्शी नेशिया Class 12 Political Science है आज हम इसके Second Part को पढ़ने वाले हैं पहले पार्ट का वीडियो और लेडि मैंने बना रखा है यदि आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले आप उन वीडियो को देखे ताकि आपको वो सारी जानकारी अच्छे समझना है और आप चेप्टर को सही तरीके से समझ पाएं तो आएए सुरवात करते हैं इसके Second Part का यह Second Part नहीं है यह हमारा Third Part है अच्छली हमने First और Second और लेडि बना रखा है क्योंकि यह Chapter कुछ ऐसे Point थे ने जो बहुत लंबे थे हम जब देश के बारे में बात कर रहे थे पाकिस्तान के बारे में बंगला देश के बारे में भुटान के बारे में श्रिलंका के बारे में मयामार के बारे में तो ये देश के साथ-साथ हमने इसके आर्थिक बेवस था, राजमितिक बेवस था और इनके साथ हमारे भारत जो देश है उसकी मैतृता है या सतुरता है, यहाँ पर लोकतंत्र हुआ, कब तक राजतंत्र हुआ, किस तरह की क्रांती हुई और किस तरह की परसानियों से यह ज जिसका नाम है संपालीन दक्षिनेसिया के वीडियो के थार्ड पार्ट में, आई यह सुबात करते हैं सबसे पहले स्लाइड से, पहला स्लाइड जो है वो हमारा कहता है मालदू, मालदू भी एक देश है, आप सुभी को पता है कि मालदू एक देश है, और वो हमारे भारत का परोशी देश है और आप कह सकते हैं कि यह दक्षिल एसीया का भी एक हिस्सा है इसलिए हमें मालगुव के बारे में पढ़ना पड़ेगा अंग्रेजों की हुकूमत थी अंग्रेज वहां पर राज कर रहे और यह उन्हीं के अंदर था कब तक ध्यान रखेगा 1965 तक 1965 तब 1965 में क्या हुआ कि मालगुव को बिटिश सासन से आजादी मिल गई अब जो है वो मालगुव को 1965 के बार बिटिश सासन से आजाद हो गया अब रजा मोहंब फरीद दीदी ने वहां पर एक सलतनत बना लिया मतलब उसका देश अजाद हुआ जब मालगुव और राजा थे उन्होंने एक सल्तनत बना लिया और 1968 में इस राजसाहि को भी खतम कर दिया गया जो मोहमब फरीदी दीदी थे न उन्होंने वहाँ आपको राजा बन गए वहाँ के, कहां के माल दूर के, लेकिर बात 1965 में आजाद हुआ बिटिस से, तीन साल तर राजा ने वहाँ पे शासन किया और तीन साल के बाद उन्हें राजा से भी आजादी मिल गई, राजसाही, मतलब राजा के द्वारा किये जा है शासन को खतम करके गंतंत्र की अस्थापना की गई, लोगतंत्र की अस्थापना की गई, जो अभी तक कायब है, अगर हम बात कर लें 1968 से जब से ये राजा के अंदर से आजाद हुआ है, ये मालदीव देश, तब से ये अभी तर स्वतंत्र है, गंतंत्र है और लोगतंत इस तरह से आपने माल दीव के बारे में देखा और आपको माल दीव समझ में आ गया होगा अगरी स्लाइड में चलते हैं अब हमारा जो परोशी देश है भुटान देखिए मैंने बहुत खड़ी खोची सुनाया है बंगला देश को भी पाकिस्तान को भी चाइना को भी लेकि फ्रेंड्शिप है बहुत फ्रेंड्ली है हमारे रिष्टे भुटान ने अपना संभिधान मतलब खुद का कंसिलिशन कब बनाया 2008 में लागू किया ध्यान समझेगा भुटान जो भारत का परोशी देश है और दक्षिन एसिया का एक हिस्सा भी है उसने अपना संभिधान 2008 में लागू किया भुटान में बर्तमान में सम्पैधानिक राजतंतर की द्वस्था कहने का मतलब यह है कि भुटान में अभी राजा के द्वारा तो सासल है लेकिन राजा निरंकुष नहीं है राजा पर अंकुष लगाने के लिए वहां एक संभिधान बनाया गया है करते हैं तो राजा तो सरकार का सर्वो पड़ी होता है सबसे सुप्रीमो राजा ही होता है लेकिन राजा के नीचे नियम कानून होते है राजा भी नियम कानून से बंधा होता है यह नहीं है कि जो मना हो करे निरंकुस बाद हो जाएं ऐसा सीन नहीं होता है तो आप समझ गए होंगे कि सम्भैधानिक राज दंद क्या है सासन राजा का ही है सुप्रीमो राजा ही है लेकिन राजा आपने मन से सारे काम को नहीं कर सकता उनके लिए भी नियम कानून बनाए गए है आईए वह अगले स्लाइड के तरफ बढ़ते हैं आगे हमारा कहता है भारत और दक्षिन एसिया के देशों के संबंद जैसा कि मैंने आप सभी को बताया है कि दक्षिन एसिया में बहुत सारे देश हैं उन देशों के साथ हमारे भारत का रिस्ता कैसा है कैसे रिलेशन है हमारे उन देशों के साथ उसके बारे में जानेगे सबसे पहला रिस्ता भारत और पाकिस्त समस्या एक ऐसी समस्या है भारत और पाकिस्तान के बीच कि वो लंबे समय से न सुलज ही नहीं रहा है और न सुलजने के भी बहुत सारे कारें है पाकिस्तान इसमें हमारे साथ गलती कर रहा है शुरवात से ही काश्मीर हमारा था भारत का हिस्सा था लेकिन युद्ध के बाद क्या हुआ काश्मीर का आधा हैंसा पाकिस्तान ने कबजा कर लिए और आधा हैंसा हमारे पास रहा गया जिसे हम जम्मू काश्मीर के नाम से जानते हैं विभाजन के तुरणत बार्त क्या हुआ था जब हमारा देश विभाजीत हुआ था तो पाकिस्तान और भारत के बीच काश्मिर को लेकर लड़ा यह शुरू हो गए उधी सुरू हो गया चुकि बिभाजन के समय काश्मिर एक स्वातन्त राज था जब भीभाजन हुआ है उस पर अपना नатयाग दावा ठोगता है नजाग यो खुद भी है और नाजाग इसका दावा भी है इस समस्या को लेकर भाएरत और पाकिस्तान के बिच 1947 से 1948 और 1965 में युध भी ओ चुका है लड़ाईयां भी ओ चुकी है हमारे और पाकिस्तान के भी यूद के फलस औरूप क्या हुआ काश्मीर के दो हिस्से हो गया काश्मीर दो हिस्सों में तूट गया एक हिस्सा पाकिस्तान अधिकरित काश्मीर कहलाया जब की दूसरा हिस्सा जो है वो भारत का जम्मू काश्मीर पर गया जब यूद हुआ तो यूद के उपरां काश्मीर जो है वो दो अलग-अलग हागों में तूट गया एक हिस्सा पाकिस्तान के साइड चला गया और एक हिस्सा हमारे भारत के साइड आ गया आज भी यह समस्या है ना वो जस्की तस बनी हुई है आज भी हम लगाई करते हैं और यह समस्या बनी हुई है लेकिन अभी के समय में क्या हो गया है यह जो काश्मीर पाकिस्तान के तरफ से जो पाकिस्तान अजिकरित काश्मीर है वो आतंक बादियों का एक सैनिक ठीकाना कहि दूसरा है बंगलाधेश समस्या देखे 1971 में बंगलाधेश की आंतरीक समस्या जब आई थी हमने पिछले टॉपिक वीडियो के टॉपिक में यह डिसकरिसन किया था जिसको लेकर बंगलाधेश के निताओं ने भारत से मदर मागी थी और बोला था कि भारत इसमें अपने सेहन पाकिस्तान ने देखा कि मैं और मेरा देश भारत जो है वो बंगला देशियों की मदद कर रहे हैं तो उसके और हमारे बीचना संगर और बढ़ गया हम लोगों का जो हमारे और पाकिस्तान के बीच का जो दूरी था वो और ज्यादा बढ़ा हो गया क्योंकि हमने उसके मन में हमने पाकिस्तान के बारे में देखा अब हम आगे की स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच में कुछ समझाते भी हुए हैं कुछ समझाते हैं आप इन्हें ध्यान से देखेगा सिंधू नदी जल समझाता जो 1960 में हुआ था यह इंपोटेंट ह हुआ तास कम समझाता 1966 में हुआ यह सारे समझाते का वीडियो ना आगे आने वाले कुछ दिलों में आपके लिए आएगा इस्पेशल वीडियो हर एक टॉपिक पर सिमला समझाता जो था वो 1972 में हुआ लाहोर बस यात्रा जो समझाता था वो 1999 में हुआ और इसके अलाबा और भी बहुत सारे समझाते हैं जो हमारे और पाकिस्तान के बीच में हुए हैं लेकिन हमारे चेप्टर और सिलेवस के हिसाब से यह जो चार समझाते हैं वो बहुत महत्तपून हैं आप इन चारों समझाते को बिलकुल ध्यान से समझेगा सिंदू नदीजन समझाता 1960, तासकन समझाथा, 1966, सिमला समझाथा, 1972, और लाहोर बस 1899 में हुआ था, ये सारे समझाथे, आगे की स्लाइड ने बढ़ते हैं, आगे का स्लाइड जो है वो कहता है, भारत और बंगलादेश के भी संबंद, हमने पाकिस्तान के साथ तो अपने संबंद बंगलादेश के साथ, वो ज्यादा मजबूत हुआ है, पहले की अप्रेक्षा, पहले इतने प्रगाज संबंद नहीं थे, लेकि पिछले 10 वर्सों में हमारा और बंगलादेश का रिस्ता जो है, वो काफी मजबूत हुआ है, बंगलादेश भारत की पूरब की ओर चलो की निती का हिस्सा है, भारत जो पूरब की ओर चलो निती है, उसका हिस्सा है कौन? बंगलादेश, बंगलादेश भी भारत को सपोर्ट करता है, पूरब की ओर चलो निती भी, आपदा परबंधन और पर्यावरण के मामले में दोनों देश सहयोग कर रहे हैं हमारा परोशी देश है बंगला देश इस कारण से आपना प्रबंधन और जो परियावरन से जुड़ी समस्या है इसमें हम दोनों देश मिल के काम कर रहे हैं और दोनों देश एक दिसरे को सहयोग भी दे रहे हैं आपसी वैपार भी बढ़ रह बहुत सारे बिजिस हमारे बहुत सारे इंडियन्स में भारत में भी और उनका भी बिजिस हमारे यहां चल रहा है तो यह भारत और बंगला-देश के बीद जो संबंध है वो संमती के ऊपर है मतलब अच्छे कामों के ऊपर है अभ हम आगे की स्लाइड में देखते हैं नकारा मैंने यह बाते पहले भी की थी ना भी पिछले पार्ट में कि गंगा और गंपुत्र की नदी जो है इसके पानी को लेकर हमारे और बंगलादेश के बीच बहुत ज्यादा ज़रब कुछती रहती है भारत में अवैल प्रवास जिसका बंगलादेश खंडन करता है यह बंगला तरीके से चहां मन होता है सरकारी जमीन देखके जुगी दुगी लगा देते हैं और इनकी संख्या इतनी जादा होती है कि अभी आपने दिन देवे बहुत सारे कांट देखे होंगे यह बंगलादेशियों को हटाने के लिए बुल्डोजर बुल्डोजर चल गया तो यह कटरपंथ आतंकवाद को बंगलादेश की जमीन से फैलना दे कि भारत के खिलाफ जो आतंकवादी संगठन बना जाते हैं वो भी बंगलादेश में सक्रिये हैं बंगलादेश में बहुत सारे ऐसे कटरपंथी हैं जो रहते हैं इससे भारत नराज रहता है बंगलादेश से कि आप ऐसे नागरी को और संगठन को क्यों बढ़ावा देते हूं इस पर भी हमारे और उसके बीच नराजगी है सेना को पुर्वोत्तर की तरफ जाने के लिए रास्ता नहीं देना पुर्वत्तर हिस्से में भारत के सेना को जाने के लिए बंगला देश रास्ता नहीं दे रहें क्यांकि बंगला देश बीच में आता है और उस तरफप हमारा प्रोपतर हिस्सा पर ता है और वह जाने के लिए रास्ता नहीं दे रहा इसके भारत के सारु उसका भिवाद है मया मार को बंगला देश इलाके से होकर भारत की प्रकिर्थी गैस निर्यात नहीं नहीं करने देगे नहीं जाने देगे अब आपको पता है कि तुम मेरे परवसी देश हो अगर तुम हमारे साथ मैतरता की भावना रखते हो तो हमें बैपार करने में मदद करोगे ना लेकिन वो इसके मदद नहीं कर रहा है कहीं न कहीन तो नीती बदल नहीं सेकती है न कहीन न कहीं तो इसकी तो यह भारत का विलोधी होगा ही तो इसी कारण से नकारात्मत विभाद है वो हमारे और बंगला देश के से बीच में चलता रहता है आगे कि सलाइड से épust dispatch बहुत लंबस निती है जिसके द्वारा वो दक्षिंपूर्ड ACI देशों से अपने संबंध और आर्थिक संबंध अच्छा बनाना चाहता है एक लाइन में पूर्थी अच्छा जबाओ भारत के तरफ से जो पूर्व की ओर चलो निती है उसमें वो क्या करना चाहता है वो चाहता है कि दक्षिंपूर ACI में जो देश हैं जितने भी देश दक्षिंपूर ACI में आते हैं उनके साथ अपने आर्थिक मतलब इको नॉमिकल सिस्टम मजबूत करें राजितिक सिस्टम म में आते हैं कौन हैं बंगलादेश, मयमार, इंडोनेशिया, सिंगापूर और मलेशिया इनसे हम अपने बैपारिक संबंद, बिजनेस वाले संबंद बनाने की कोशिस कर रहे हैं इस बात के भी पर्यास किये जा रहे हैं कि साजी खतरों को पहचान कर हम एक दूसरे के जरू इनके एकोनॉमिकल सिस्टम जो है, वो मजबूत हो जया है, ये था हमारा पूरब की ओर चलो निती, पूरब की ओर चलो निती के बाद हम आगे बढ़ते हैं, आगे की स्लाइड में हमारा कहता है भारत और नेपाल का संबंद कैसा है, जैसे पाकिस्तान, घुटान, बंगला देश, ये सब हमारे परोसी देश हैं, वैसे हमारा देश परोसी जो है, वो नेपाल भी है, नेपाल के साथ हमारे संबंद हमेशा से मधूर रहे हैं, बहुत ही अच्छे संबंद है, दोनों देशों के बीच एक संधी भी हुई थी, जिस संधी में दोनों देश के नागरिक जो हैं वो एक देश से दूसरे देश में बिना पास्पोर्ट बीजा के आजा सकते हैं ये हमारे भारत देश और नेपाल के बीच में एक संधी हो रखी है इसमें क्या होता है कि बीजा की आप सक्ता नहीं होती और हम वहां आजा सकते हैं और वहां के लोग हमारे यहां के काम कर सकते हैं, हमारे लोग वहां जाके काम कर सकते हैं, अब देखो, ऐसा है कि इन संबंधों के बाद भी कुछ मन मुटाव हम लोगों के बीच में पैदा हुआ है, किसके बीच? नेपाल और भारत के बीच, नेप और नेपाल के तो नेपाल का भी परणुषी देश चीन गी है। चीनी के साथ इनके जो दोस्ति हैं उसे भाराऊ सरकार जो है वो अक्सर खफा रहता है इसलिए हमारा और नेपाल के बीछ भी मन मुटाव रहता है अगर हमारे दुशमन से कोई दोस्ति कर ले तो हमारे लिए तो दुशमन नहीं हो जाएगा न तो ऐसा ही कुछ हमारा भी ग्यानिक सहयोग, प्रकृतिक संसाधन, भिजली उत्पादन और जल प्रबंधन जैसे मुद्धों पे एक दूसरे को मलद करते हैं, यह इंपोर्टेंट है, ध्यान समझेगा, हमारा और नेपाल के साथ जो संबंद है, वो क्या है, बैपार में, बिजनेस भी करते हैं, बैग् देशों के बीश संबंद ऑश जो है, वो बहुत ही अभी अच्छा चल रहा है, बहुत ही मजबूत चल रहा है, आइए अब हम आगे की स्लाइड में बढ़ते हैं, आगे का स्लाइड है भारत और भूटान के संबंद में ने भूटान के बारे में थोड़ा सा इंट्रोड जो भुटान के साथ है वो बहुत ही अच्छा है और हमारा कोई भी जगड़ा भुटान के साथ होता भी नहीं है क्योंकि हमने कभी भुटान ने कभी उंगली हमें नहीं किया हमने कभी भुटान को उंगली नहीं किया तो इसलिए दोनों देश जो है बहुत ही अच्छे मित्र खदेर भगाया जो भारत विरोधी लोग थे यही होता है दोस्ती यही होता है मित्रता यही होता है परोसी होने का दाइतु और यही होता है अच्छे लोग की पहचान एक देश पाकिस्तान भी है दोगला हमेशा आतंगवादियों को बढ़ावा देता है एक भूतान है जिसक भुटान के इस कदम से जब भुटान ने ऐसा किया तो उससे भारत को बहुत मदद में भारत को बहुत लाव भी प्राप्त हुआ और भारत भुटान में पन बिजली जो पानी से बिजली त्यार गया आता है ध्यान से समझेगा पन बिजली उसे कहते हैं जिसे हम पानी से एले वुटान है यह यहां कि भुटान की हो देखा कि भुटान की संबन्दहान भाषिक और हमारे बिट में Nine पूर नगर का सयोग भी कर रहें आतिमकबादि संगठन पाकिस्तान में tua लगाद देशन भी supply chain चाइना में भी है और कुछ नेपाल में भी है लेकिन ये लोग किसी प्रकारा कदम नहीं उठाते हैं लेकिन भूटान को देखिए कि भूटान में अपने एरिया में भारत विरोधी लोग जो थे जो गुरिलाई थे जो वहां के उगरवादी थे उनको उन्होंने मार भगाया और कहां कि यहां पे रहने की जरुवार नहीं है नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं दक्षेस क्या है देखिए S.A.A.R.C. South Asian Association for Regional Corporation फुल फॉर्म में इसका द्यान से समझेगा हिंदी में इसे कहते हैं दक्षिन ACI छेत्रिय सहयोग संगठन कब इसकी अस्थापना हुई 1985 में हुई बिल्कुल ध्यान से समझ लेजे रट लीजे याद कर लीजे जैसे भी हो आपको यह चीज़े आनी चाहिए S.A.A.R.C. जिसे हिंदी में दक्षेश कहते हैं फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Operation दक्षिन ACI छेत्रिय सहयोग संगठन दक्षिन ACI के अंतरगत जो देश आते हैं उनके सहयोग करने के लिए जो संगठन का निर्मान किया गया है उसे ही हम S.A.A.R.C. कहते हैं स्थापना कब हुई कब इसका निर्मान हुआ 1985 निर्मान हुआ 1985 में इसका निर्मान हुआ मुख्याले कहां है भाई ओफिस कहां है इसका हेड़ क्वार्टर कहां है नेपाल में है काठमांडू में है ध्यान से समझेगा नेपाल काठमांडू में इसका हेड़ ओफिस है और अफगानिस्तान, अब देखें अफगानिस्तान जो है वो 2007 में सामिल हुआ था, 2007 में अफगानिस्तान भी दक्षेश में सामिल हो गया, जिसका फुल फॉर्म है, South Asian Association for Original Corporation, हिंदी में कहते हैं, दक्षिन ACI छेत्रिय सहयोग संगठन, 1985 में इसका अस्थापना हुआ और ये सारे देश जो हैं, वो इसके संगठन के सदसर देश हैं, दक्षिन ACI देशों ने आपस में सहयोग के लिए सन, दक्षिन ACI के जो देश थे, जो संगठन के देश थे, उन्होंने अपने सहयोग के लिए मदद के लिए, 1985 में दक्षिन South Asia Association for Original Corporation की अस्थापना की, समयलन елण धाका में, समझेगा ध्यान से, 2005 में तेरह वे सार्ख सिखर समयलन धाका में, धाका में अफगानिस्तान को सार्क में सामिल करने पर समत्ती बनी. मैंने अभी अभी बताया कि 2007 में अफगानिस्तान को जोड़ा गया था दक्षेष के साथ. लेकिन ये बाते कब लाई गई थी? 2005 में जब सिखर सम्मेलन हो रहा था धाका में, बंगला देश में, बंगला देश की राजधानी, धाका, 2005, 13वा सम्मेलन, बिल्कुल ध्यान दर समझना है, अफगानिस्तान को सार्क में जोडने की बात की गई, 2007 के 14वे, 13वे में बात की ग सामील हुआ, 2005 में बात की गई और 2007 में वो सामील हो गया, वैसरी करन के दौर में हुए साथ सम्मेलनों में, जो जिस सम्मेलन हुआ, उसके में बाते क्या-क्या हुई, मुद्दा क्या-क्या था इनके पास, तो इनके पास था जलवाई परिवर्तन के बारे में बात करना था आपदा परवंधन और आतंकवाद की समाप्ती पिलिए बात करना था इसके उपर इन्होंने पूरा विचार किया और इनके बीच समझोतों परहस्ताक्षर भी हुआ इन सारे मुद्यों को लेके आपदा परवंधन जलवायों परिवर्तन आतंकवाद इन सभी गंभीर प्रॉ संभिलन 26-27 नॉम्बर 2014 को नेपाल की राजधानी काथमांडू में संपन हुआ तेरा हुआ हुआ 14 हुआ हुआ अब यहां पर माथारवे की बात करेंगे जो नेपाल में 2014 में संपन हुआ जिसका विशय सांती एबं सम्रधी के लिए पर्तिवद एक जूरता थी जो नेपाल में साथ संभिलन हुआ उसमें इन्होंने अपने सभी संगठन के देशों से सांती विचारधारा को अपनाने का करेंगे हम अपने देश की आर्थिक विवस्था को मजबूत करने का काम करेंगे डैपार बढ़ाएंगे एक दूसरे में सांस्कृतिक पधतियों को बढ़ाए इस तरह से आपने देखा कि दक्षेश का अठारवा सिखर संभिलन जो नेपाल में हुआ था उसमें किस किस तरह की बाते हुए थी आगे की सलाइड में बढ़ते हैं दक्षेश का ये लास्ट क्वाइंट है सार्क का उनिस्वा सिखर संभिलन जो है वो 2016 में इस्लामावाद एगे कोई इस्लामावाद पाकिस्तान में हुआ 2016 में उनिस्वा सिखर संभिलन जो है परनतु उस हमें आतंक बात के कुछ दोगले आतंक बादियों ने हमला किया था उरिके उस कारण से भारत ने इस सम्मेलन का पून रूप से बहिसकार किया उसने बहिसकार कर दिया क्योंकि ऐसे भी पाकिस्तान आपको पता है दोगलादेश है आतंकवादियों का जगह है वो और यहां पे न गंतंत्र है न स्वतंत्र है न राजतंत्र है सिर्फ सेने सकती है और यहाँ पर जो सेना का मन होता है वही करता है तो जिनका अपना कुछ नोव उनके यहाँ क्या संभेलन होगा तो इन्हों ने 2016 के जो साग संभेलन था इस्लामाबाद में भारत ने इसका विरोध कर दिया और भारत के विरोध करने के बाद क्या हुआ बंगला देश, भुट स्री लंका मालवीप ने भी इस संभिलन का बहिसकार कर दिया और इस तरह से यह संभिलन बेरा गरक हो गया जो लाश्ट संभिलन था उन्हीं सबाब वो 2016 के इसलामाबाद में हुआ था जिसका सभी लोगों ने वैसकार कर दिया को इसके समर्खन को करेगा जो इतने वरे आतंगबादी संगठन को चलाता हो तरह सारे आतंगबादी संगठन इसके अंदर पलते हो जहांकि परजा नातूस है जहांकि परजा पर मतलब बेरहम ही बेरहम है अपने देश को जो देख चुआ है चाहिना के हाँ तो उसके उपर क्या देखा जाए कि हैसियत से उसकी बात की जाए उसके ठीट है आगे हम दक्षेस का निरमान किया गया अगे आपको पता है कि अगर इसका निरमान किया तो फुम तो इसको ब्रोग एakukan अश्यों के झाक जिवन अस्तर में बिर्दई करना बुनीज चीमने के जाना दक्षिन एसिया में आर्थिक विकार्ष करना, economical सिस्टम मज बूत करना, समाजिक प्रति औंस्रास किरति कुरती, समाज्च भुधार करना, यह सब दक्षिस के उद्धेश थे। दक्षिन एसिया में सामोहिक आत्म विश्वास और आत्म निर्भरता बनाना, लोग को सेल्प इंडिपेंडेंट बनाना, रोजगार की तरफ लेके जाना, उनको उसल कारीगर बनाना, कारे को सिथाना, ये सब दक्षिस का उद्देश था, आपस में सांती बनाए रखने, और समाधान, सांती पर समाधान, मतलब कोई देश एक दुशिन से लड़ेगा नहीं, जगरेगा नहीं, बोला बारून नहीं करेगा, अमार बिट नहीं करेगा, ये सब दक्षिस के उद्देश थे, जिस कारण से इसे बनाए गया थे, आगे की तरफ हम बढ़ते हैं, दक्षिस के उद्देश में है कि दक्षिन ACI देश युक्त बैपार संबंधी बाधाओं को दूर करना, आपस में जितने भी बैपार या बिजनेस करने में परिशानी हो रही थी, उन्हें दूर करने के लिए दक्षिस का निर्मान किया गया था, सीमा सुल्कों को हटाना, एक देश स की आर्थिकी सिते से मजबूत होगी, भारत ने अपने परोसी देशों के साथ, जिनमें पाकिस्तान, नेपाल, बंगला देश एवं स्रिलंका प्रमुख है, इनमें से यदि पाकिस्तान को छोड़ दिया जाए, तो बाकी राष्टों के साथ भारत के संबंध बहुत की महसूस करोगे खुड़ को, तो जितने भी हमारे परोसी देश हैं, देखिए, इसमें बात कर लेते हैं, नेपाल, बंगला देश, स्रिलंका, इन सभी के साथ जो है, वो हमारा रिस्ता जो है, वो काफी अच्छा है, पाकिस्तान को छोड़ के, अब देखिए, हमने इतने स सारे देशों के साथ अच्छे संबंद बना रखे हैं, एक अकेला पाकिस्तान के साथ खराब संबंद क्यों है हमारा, तो आपको तो मैंने इसके बारे में इसकी सारी चाल चलन तो बता ही दिया, यादमी ही नहीं ठीक है, इसका देशी ठीक नहीं है, तो इस तरह से आपने देखा कि दक्षिस की उद्देश से क्याते और हमारे भारत के साथ पाकिस्तान, बंगला देश, भुटान, आज़ी देशों का रिस्ता कैसा है, नेपाल के साथ कैसा रिस्ता है, आगे भी तरफ बढ़ते हैं, सार्क की उपलब्दियां, अब सार्क का निर्मान किया गया, तो इसमें किन-किन उपलब्दियों को चुना है, किया है, क्या कै अच्छे काम किये हैं, भारत एवं पाकिस्तान के 20 तनापकोन संबंदों के बाब जूद भी पक्षिये अस्तर पर समझ और सहियों को बढ़ावा देने के लिए, छोटों देशों के लिए अभी बिया उप साफटा को बनाकर बैपार की दिशा में महतवपून कदम हुझा, साफटा भी एक संगठन था, आपको इसके बारे में आगर के सलाइब में बताऊंगा, जब इसे बनाया गया, तो इससे हमारा बिजनेस जो बिजनेस सिस्टम था, जो बैपार करने की पद्दती थी, इसमे बे ओफ बंगाल, इनेक्टिव और मल्टी, सेक्ष्रल, टेक्निकल, और एकोनोमिक कोपरेशन, ये क्या है, बंगाल की खारी, बहुचेत्रिय, तक्निक और आर्थिक सहयूग है, इसका हिंदी मिना, ये याद रखिएगा, एक नंबर में पूछा जाता है, इसके अगर सदस देशों की बात करें, तो इसमें बंगला देश, भारत, बर्मा, स्रिलंका, थाइलेंड, भुटान और नेपाल सामिल है, ये एक ग्रूप है, इस ग्रूप के ये सदस्ट देश हैं, जो सार्ट की उपलगियां है, जो इन्होंने इसे जोर के बनाया है, आगे की सलाइड में देखते हैं, साफ्टा क्या है, मैंने आपको बताया था, कि साफ्टा के बारे में मारी की सलाइड में बात करेंगे, साउथ एसियन फ्री ट्रेड एरिया, साउथ एसियन फ्री ट्रेड एरिया, दक्षिन एसियाई मुक्त व्यपार छेत, लागू कब हुआ ये, 2006 में बैपार सौधा साफ्ता के समझोते पर हास्ताक्षर किया जो एक जनवरी 2006 से प्रभावी हो गया साफ्ता साउथ एसियन फ्री ट्रेड एरिया जिससे बीना ज्यादा खर्च की हुए बैपार किया जा सकता था एक दूसरे देश में इसके जो समझोता हुआ इसके दो मुख अधिकारें बताते हैं पहला उद्देश था बर्तमान में भारत जो अभी मैंने गूप बताया था विम्स्टेक जिसमें कई सारे देश हैं इस पर अधिक बल दे रहा है मतलब इसको अधिक जाग्रूपता के साथ योग में ले रहा है इसके वरिष्ट अधिकारियों की 17 व काठमान्डू में फिर से एक मिटिंग के लिए बिलाया गया इस बैठक में क्या बाते हुई बैपार और निवेश उर्जिया परद्योगी की मतस्ते पालन मतस्ते पालन का मतलब होता है मचली पालन जो मचली को पाला जाता है जलवायू परिवर्तन संस्कृति लोगों के संपर्क और अन छेत्रों के बारे में चर्चा हुई जब यह बैठक हुई 2017 में इसमें जो बरिष्ट अधिकारी थे या फिर इसके संगठन के जो सहयोगी देश थे उन्होंने बहुत सारे बैपार की निचियों को अपनाया और बहुत सारे अर्थ विश्था को मजबूत कर देने की चीजों के ऊपर बात जित किया जिसमें निवेस था मतलब इन्वेस्टमेंट था उर्जा था उर्जा परद्रोग की मतस्पालन जलवायू परिवर्तन और संस्कृति के बिच लोगों का आपस में कालमेल बिठाना था यह था हमारा साफ्टा आईए हम आगे की तर अब मैं आपको बता दू कि चेप्टर पांच के तीन पार्ट के वीडियो आप लोगों के लिए बन चुके हैं और यहां पे हमारा चेप्टर पांच जो है वो बिल्कुल खतम हो चुका है आसा करता हूं कि वीडियो आपको समझ में आया होगा हर एक क्वाइंट मैंने आप आपको सारे कॉइंट समझ में आये हैं तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें खासकर 12th क्लास के स्टूडेंट के लिए क्योंकि बहुत कम सारी वीडियो जहां पर बच्चे सही तरीके से पढ और बच्चे क्या है कि जब से लॉकडाउन हुआ है तब से ना उनकी पढ़ाय का सिस्टम बहुत बिगर गया है तो आप इन्हें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और अब हम आपको मिलेंगे अगले चैप्टर अगले वीडियो के पार्ट में तब तक के लिए झाल